हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। तो आज हम बनाएंगे बहुत ही सॉफ्ट और स्पॉन्जी Chocolatey Cake. इसे बनाने के लिए हम ऐसे सामानों का यूज़ करेंगे जो आसानी से अवेलेबल हो। इसमें हम ओवन का यूज़ नहीं करेंगे, इसको हम कढ़ाई में बनाने वाले हैं। आप इसे तवे या कुकर में भी बना सकते हैं, उसमें भी ये बहुत अच्छा बनेगा। तो बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है, आपको ज़रूर पसंद आएगी। बस रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें यहाँ कढ़ाई को जो है प्रीहीट करना है। तो यहाँ हमने प्लेट को जो है उल्टा कर कर रख देना है। अगर आपके पास स्टैंड है तो आप उसका यूज़ करें। इसके बाद इसको 10 से 15 मिनट के लिए लो फ्लेम पर गर्म करना है। इतने यहाँ कढ़ाई गर्म हो रही है तो हमने यहाँ चार Oreo के पैकेट ले लिए हैं। आप इसकी जगह कोई भी चॉकलेट वाला दूसरा बिस्किट ले सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे वो क्रीम वाला होना चाहिए। तो बस हमें बिस्किट से जो है क्रीम को अलग करना है। तो यहाँ पर हम चाकू की हेल्प से इस तरह से क्रीम को अलग कर लेंगे। तो हमने सभी क्रीम और बिस्किट को अलग कर लिया है। अब जो अलग किया हुआ बिस्किट है उसको एक ग्राइंडर जार में डालना है और फाइन पाउडर बना के तैयार कर लेना है। ये देखिए, इस तरह से हमें पाउडर बना के तैयार करना है। अब इस पाउडर को हम एक बाउल में निकाल लेंगे। यहाँ पर हमने थोड़ा सा पाउडर बचा लिया जो गार्निश में काम आएगा। अब इसमें ऐड किया है हमने दूध। ये गर्म किया हुआ नॉर्मल दूध है जिसको हमने ठंडा कर लिया है और थोड़ा-थोड़ा करके हम इसको ऐड करेंगे, एक साथ सारा नहीं डालना है। और इसके बाद इसको अच्छे से मिक्स करना है। आप इसे चम्मच से भी मिक्स कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे इसको हम एक ही डायरेक्शन में मिक्स करना है। बस इस तरह का बैटर बना के हमें तैयार कर लेना है। जैसे हम नॉर्मल cake के लिए बैटर बनाते हैं, कुछ इस तरह का बैटर बना के हम तैयार कर लेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे हम इनो। आप इनो की जगह बेकिंग पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। ऊपर से हम थोड़ा सा दूध ऐड कर देंगे और एक बार इसको अच्छे से मिक्स करना है, जिससे इनो जो है वो बैटर में मिक्स हो जाए। ज़्यादा ओवर मिक्स नहीं करेंगे, बस हल्के हाथों से इसको हम चला लेंगे। इसके बाद यहाँ हमने स्टील का बर्तन लिया है। आप इसकी जगह कोई भी एल्युमिनियम का cake टिन ले सकते हैं या फिर कोई भी स्टील की कटोरी ले सकते हैं। इसके बाद इसको ग्रीस करना है। तो यहाँ हमने ऑयल लगाकर इसको ग्रीस कर लिया है। इसके बाद इस पर रखेंगे हम बटर पेपर। अगर आपके पास बटर पेपर नहीं है तो आप मैदा से डस्ट कर सकते हैं। ऊपर से हमने फिर से ऑयल लगा लिया है और जो हमने बैटर बना के तैयार किया था वो इसमें डाल देना है। फिर हम इसको एक बार टेप करेंगे जिससे जो cake का बैटर है वो अच्छे से सेट हो जाए। और यहाँ पर कढ़ाई भी प्रीहीट हो गई है, तो इसको हम रखकर 30 से 35 मिनट के लिए लो फ्लेम पर बेक करना है। लेंगे और इसके बाद यहाँ हमें गनाश तैयार करना है। तो यहाँ हमने एक मग दूध लिया है और इसके साथ इसमें डालेंगे हम 3 चम्मच कोको पाउडर। अब इसमें हम डालेंगे शुगर पाउडर, लेकिन यहाँ मैंने जो दूध लिया था उसमें शुगर ऐड था तो मैं इसमें शुगर पाउडर को यूज़ नहीं कर रही हूँ। इसके बाद इसको अच्छे से मिक्स करना है और इसे हमें गैस पर रखकर जब तक पकाना है जब तक ये अच्छे से थिक ना हो जाए। तो यहाँ देखिए हमारा जो गनाश है वो बनकर तैयार है। अब इसको ठंडा करना है। यहाँ पर हमारा cake भी बेक हो गया है, तो इसको हम चेक कर लेंगे। टूथपिक डालकर हमने इसको चेक कर लेना है। ये देखिए हमारी टूथपिक जो है वो क्लीन है, तो हमारा cake जो है अच्छे से बेक हो गया है। अब इसको साइड में चाकू डालकर इस तरह से हम उल्टा करके बाहर निकाल लेंगे तो बहुत ही आसानी के साथ cake बाहर आ जाएगा। ये देखिए कितना सॉफ्ट और स्पॉन्जी सा cake बन के तैयार हुआ है।
अब इसको हम थोड़ी देर ठंडा करने के लिए रख देंगे। और जो हमने बिस्किट की क्रीम अलग की थी उसको हम विप करना है। तो हमने थोड़ा सा दूध जो है इसमें ऐड करना है और इसके साथ इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। यहाँ पर क्रीम भी विप हो गई है और जो हमारा cake है वो ठंडा हो गया है। अब इसको हम दो लेयर में इस तरह से कट कर लेंगे। बस इसको इस तरह से दो लेयर में कट कर लेना है और जो इसका ऊपर वाला पार्ट है उसको अलग रख देंगे और जो नीचे वाला पार्ट है उसको एक प्लेट में रखकर अब इसको शुगर सिरप से जो है मॉइस्ट करना है। आप शुगर सिरप की जगह सिंपल पानी का भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह से हमने इसको अच्छे से मॉइस्ट कर लिया है और अब हमने जो क्रीम विप की थी उसको इस पर लगा देना है। हम यहाँ सारी क्रीम का यूज़ कर रहे हैं, बस इसको अच्छे से स्प्रेड करेंगे और जो इसके ऊपर वाली लेयर थी वो उसको ऊपर रख देंगे और फिर से इसको हम शुगर सिरप से मॉइस्ट करेंगे। और जो हमने गनाश बना के तैयार किया था वो भी ठंडा हो गया। अब इसको ऊपर डाल देंगे। आप गनाश की जगह जो है चॉकलेट सिरप का यूज़ कर सकते हैं या फिर चॉकलेट को मेल्ट कर कर भी आप इसको ऊपर डाल सकते हैं। बस इसको गनाश से जो है अच्छे से कवर कर लेना है। तो आप इसकी जगह चॉकलेट सिरप का यूज़ कर सकते हैं या फिर चॉकलेट को मेल्ट कर कर भी इस पर डाल सकते हैं। तो बहुत ही अच्छे से cake बन के हमारा तैयार हो जाएगा। ये देखिए इस तरह से इसको जो है अच्छे से कवर करना है। तो बहुत ही सिंपल सी और बहुत इजीली सी बनने वाली ये रेसिपी है और आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें, आपको ज़रूर पसंद आएगी। हमारा जो cake है वो रेडी हो गया है। अब इसको हम करेंगे गार्निश। तो यहाँ पर हमने जो बिस्किट का चूरा बनाया था उससे ही हम इसको गार्निश करेंगे। तो यहाँ पर हमने बिस्किट के चूरे में थोड़ा सा दूध ऐड किया है और इसको अच्छे से मिक्स करना है। थोड़ा थोड़ा दूध हम इसमें डालते जाएंगे और इसका एक डो बना के तैयार करना है। यहाँ पर जो डो है हमारा बनकर रेडी है और इसको हाथों से इस तरह से हम लंबा कर कर फैला लेंगे। आप इसको बेलन की हेल्प से भी कर सकते हैं और इसको इस तरह से हम गोल शेप में जो है मोड़ते जाएंगे। बहुत ही आसानी के साथ ही हो जाएगा। ये देखिए इस तरह से हम इसको करते जाना है और इसके बाद इसको हम करेंगे दो पार्ट में कट। तो यहाँ पर हमारे दो फ्लावर बन के तैयार है और इसको हम रखेंगे cake के ऊपर और इसके बाद इस पर हम डालेंगे थोड़े से स्प्रिंग्स। आपके पास गार्निश करने के लिए जो भी सामान हो आप उससे गार्निश कर सकते हैं। और हमने यहाँ थोड़ा सा चूरा जो बचाया था वो साइड में इस तरह से हमें डाल देना है। तो बहुत ही आसानी के साथ हमारा cake बन के तैयार हो गया है। आप इसे जिससे भी डेकोरेट करना चाहते हैं, आपके पास उस टाइम जो भी सामान हो आप उससे डेकोरेट करें। तो हमारा यम्मी सा cake बन के तैयार है। बस आप इसे स्लाइस में कट करें और सर्व करें। ये देखिए cake का टेक्सचर देखिए, बीच में क्रीम और ऊपर से गनाश और कितना सॉफ्ट और स्पॉन्जी सा cake बनके हमारा तैयार हुआ है। तो बहुत सिंपल और आसानी से बनने वाला cake है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। और वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अल्लाह हाफिज़।